दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है AGRI MASTI यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप लोग का जो ऑन डिमांड वीडियो था back paper से रिलेटेड वो आ चुका है। काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग भी इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा जो मैं बातें आपको बताऊँगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि csjmu कानपुर का जो रिजल्ट क्या हुआ जारी हो गया है, थर्ड फिफ्थ एंड सेवेंथ का, फर्स्ट का भी जारी हो ही जाएगा एक दो दिनों में। तो जैसे कई सारे छात्रों का सवाल यही आ रहा है कि उनका back paper का फॉर्म भरने के बाद, परीक्षा देने के बाद भी उनका back paper फॉर्म का रिजल्ट नहीं आया और वो कहाँ अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, क्योंकि वेबसाइट पे तो ऐसा कोई लिंक नहीं है जिस पे back paper का रिजल्ट दिखाया जाता हो bsc agriculture वालों का। तो मैं इस वीडियो में आपको सभी चीज़ों के बारे में बताऊंगा बारीकी से, बिल्कुल देहाती भाषा में, बिल्कुल आसान भाषा में, बिल्कुल लोकल भाषा में, जिससे आप समझ जाएंगे कि आपको आपका रिजल्ट कहाँ मिलेगा और कैसे मिलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं वीडियो में आगे बढ़ूंगा तो उससे पहले तो रिक्वेस्ट करूंगा मैं पुराना वाला रिक्वेस्ट कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय के और ख़ास करके bsc agriculture वाले सभी छात्रों के समस्याओं का समाधान इस चैनल पे किया जाता है। अतः आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप भी कोई समस्या से ग्रसित है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपका समस्या खत्म हो जाएगा। और प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों आप मेरे से फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम सभी के जरिए जुड़ सकते हैं और सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप चाहें मैसेज कर लेना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है, तो मैं वीडियो में आगे बढ़ूंगा और आपको क्या बताऊंगा कि अगर आप bsc agriculture के back paper का फॉर्म डाले थे और आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आपका रिजल्ट कैसे आएगा और कहाँ आएगा। ठीक है, तो मैं वीडियो में आपको आगे इन सभी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ विस्तार से लोकल भाषा में। तो सबसे पहले देखिए, आप इस थंबनेल पे देख रहे होंगे लिखा हुआ है bsc agriculture all semester, यानी जैसे फर्स्ट, थर्ड या फिफ्थ सेमेस्टर जो भी है, back paper result 2023 हुआ जारी। रिजल्ट तो भाई आ गया है, ठीक है, बस आपको पता होना चाहिए कि चेक कैसे करना है और कैसे आपको पता चलेगा कि आप उसमें पास हैं या फेल हैं। यही चीज़ तो मैं आपको बताने वाला हूँ। और back paper का रिजल्ट kaise check करना है आसानी से, मैं सभी चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता, बता देना चाहता हूँ कि अगर आप csjmu कानपुर के bsc agriculture का स्टूडेंट हैं और आपका कभी ना कभी किसी विषय में बैक लग गया है किसी सेमेस्टर में और आपके पेपर देने के बावजूद भी उसका रिजल्ट नहीं आया, तो आप परेशान मत होइए, उसका समाधान मैं बता देता हूँ। क्योंकि कानपुर यूनिवर्सिटी का एक ऐसा नियम है, कानपुर यूनिवर्सिटी का एक ऐसा नियम है कि जो बैक पे bsc agriculture का back paper का रिजल्ट जो पहले 2019 से पहले शो कराया जाता था वेबसाइट पे, अब वो सिस्टम हट चुका है। यानी अगर आप back paper का परीक्षा देते हैं, रिजल्ट भी आता है, लेकिन आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे देखने को नहीं मिलेगा। इतना श्योर हो जाए कि आप कितना भी क्यों ना परेशान हो जाए, कितना भी क्यों ना कुछ कर लो, लेकिन आपको आपका रिजल्ट ऑनलाइन बिल्कुल नहीं मिलेगा। ठीक है, अब ऑनलाइन कब मिलेगा वो बताता हूँ। जैसे आपने पेपर दे दिया, रिजल्ट भी आ गए, रिजल्ट तो भाई आ ही गया है, लेकिन पता नहीं चल पा रहा है कि मेरा रिजल्ट कहाँ शो होगा और कैसे मिलेगा। तो कैसे पता चल पाएगा कि मैं पास हूँ या फिर फेल हूँ। उसके लिए सबसे पहले आपको अपने कॉलेज में जाना पड़ेगा, आपको अपने कॉलेज में जाना पड़ेगा, ठीक है। यानी आप जिस कॉलेज के स्टूडेंट रहे हैं उस कॉलेज में जाइए। सपोज दैट आप फर्रुखाबाद डिग्री, जो बाबू सिंह वाले डिग्री कॉलेज है, किसी कॉलेज में जाइए। आप जिस भी कॉलेज से पढ़ते हैं उस कॉलेज में जाइए, या फिर आप इटावा के कॉलेज से हो, या फिर आप कानपुर का कॉलेज से हो, या फिर आप लखीमपुर के कॉलेज से हो, तो आपको अपना रिजल्ट लेने के लिए, back paper का रिजल्ट लेने के लिए सबसे पहले तो आपको अपना कॉलेज में जाना पड़ेगा, क्योंकि आपको आपके कॉलेज में गए बिना आपका back paper का रिजल्ट मिलना असंभव है, ठीक है। आप इस बात को मान लीजिए, आप कितना भी क्यों ना कुछ कर ले, कितना भी वेबसाइट क्यों ना छान मार ले, लेकिन अगर आप जब तक अपने कॉलेज से संपर्क नहीं करेंगे, कॉलेज में नहीं जाएंगे, तो आपका रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। अब समझिए यहाँ बात कि आपको कॉलेज में संपर्क करने के बाद आपको क्या करना होगा, क्योंकि जानना ये भी ज़रूरी हो जाता है। थोड़ी बहुत वीडियो देख करके भाग जाओगे तो फिर परेशानी हो ही जाएगी, सिंपल सी बात है। रील्स देखने से बढ़िया है कि ये थोड़ा इन्फॉर्मेशन वाली बात है, जान लो। अब आपको ये समझना है कि आपको कॉलेज में जाकर क्या करना है। तो सिंपली आपको कॉलेज में जाने के बाद आपको अपने कॉलेज के क्लर्क, यानी जिसे बाबू कहा जाता है, आप अपने कॉलेज के क्लर्क से मिल सकते हैं, और मिल सकते हैं नहीं, मिलना ही पड़ेगा अगर आपका रिजल्ट फंसा हुआ है back paper का। तो आप अपने क्लर्क से मिलेंगे, तो क्लर्क से मिलने के बाद आपको उनसे डायरेक्ट कहना है कि सर मैंने bsc agriculture जो भी semester first third fifth seventh उसका back paper का फॉर्म भर फॉर्म भरा था और मैंने परीक्षा भी दिया है, उसका रिजल्ट भी आ ही गया है, लेकिन सर मुझे पता नहीं चल पा रहा है कि मेरा रिजल्ट कहाँ है और कितना है। तो जैसा कि आपको पता है यूनिवर्सिटी का ऐसा नियम है कि रिजल्ट ऑनलाइन शो नहीं कराया जाता है, वो आपके कॉलेज के थ्रू, यानी जिस कॉलेज से आप पढ़ते हैं उस कॉलेज के क्लर्क के पास जाएंगे आप, तो आपके क्लर्क जो है वो यूनिवर्सिटी को इन्फॉर्म करता है, क्योंकि ऐसा सिस्टम है कि आपके कॉलेज के क्लर्क ही आपको यूनिवर्सिटी में कनेक्ट कॉन्टेक्ट करा सकता है, और आपका जो क्लर्क है वो यूनिवर्सिटी को बोलता है तो आपके नंबर को अपडेट कर दिए जाते हैं, आपका नंबर चढ़ जाता है। तो जो आपका पिछले सेमेस्टर में बैक होता है, जो सी ओ जी पी ए होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है और केवल वहाँ पे केवल और केवल जी पी ए हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ से आपको ये पता चल जाता है कि आपका बैक जो था वो ख़त्म हो गया। एक बार फिर से मैं बता देना चाहता हूँ कि आपका back paper का रिजल्ट नहीं आया है तो आपको अपने कॉलेज में जाना होगा, क्योंकि इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता है ही नहीं। आप सोचेंगे बिना गए हो जाए तो ये असंभव है, या फिर आप जाइए या फिर किसी अन्य लड़कों को भेज दीजिए, लेकिन आपको हर हाल में कॉलेज से संपर्क करना होगा। और जैसे ही कॉलेज से संपर्क करिएगा तो कॉलेज से संपर्क करने के बाद आपको अपने बाबू से मिलना होगा, ठीक है। बाबू से मिलने के बाद आपको क्या करना होगा, समस्या बताना होगा। तो समस्या बताइएगा तो समस्या का समाधान आपके बाबू अवश्य ही कर देंगे, क्योंकि वही एक रास्ता होता है, वही एक आखिरी रास्ता होता है। वो आपके जो बाबू होते हैं वो आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी से संपर्क करेंगे और यूनिवर्सिटी को वो ये बताते हैं कि ये लड़का ने परीक्षा दिया था, आप इसका रिजल्ट को अपडेट कर दीजिए, तो यूनिवर्सिटी अपडेट कर देती है।
बस इतना आप समझ लीजिए, आप परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका back paper का रिजल्ट आपको जल्द ही मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको कॉलेज से संपर्क करना पड़ेगा। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो उन छात्रों के लिए मददगार साबित हुआ होगा जो छात्र परेशान थे। मेरे पास कई सारे छात्रों का मैसेज आ रहा था, मैं एक एक करके सभी का जवाब तो नहीं दे सकता था, इसलिए मैंने सोचा वीडियो बना करके आप लोगों को बता दूं। और मैं आशा करता हूं कि ज़रूर मदद मिला हुआ होगा। और इसी तरह की मदद पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करने के बाद हमारे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक या व्हाट्सएप सभी से कनेक्ट हो जाइएगा, तो आपको मदद मिलता रहेगा। और बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा और वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।